हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। दिवाली आ रही है और सभी के घरों में ढेर सारी मिठाइयाँ बहुत ज़्यादा बनती है इस टाइम पे। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी kalakand रोल की रेसिपी, जिन्हें मैंने तैयार किया है केवल 10 मिनट में और थोड़ी सी घर में रखी ही सामान से। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे kalakand के रोल हमारे बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। पसंद आएगा तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस kalakand रोल को बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले ले रही हूँ मैं तीन छोटे चम्मच सूजी। मैंने ये नॉर्मल सूजी लिया है जो हम घर में यूज़ करते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ तीन छोटे चम्मच सूजी ही आपको लेनी है। इसको मैंने क्यों इसमें डाला है इसको मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले बस आप तीन चम्मच सूजी ले लें। अब मैंने ले लिया एक पैन और इसमें मैं डाल लूँगी एक ग्लास फुल फैट दूध। ये फुल क्रीम दूध था मेरे पास उबला हुआ। और अब इसे बॉयल होने के लिए पहले गैस पर चढ़ा लें। देखिए मैंने दूध में उबाल आ गया है और अब इसमें मैं डाल दूंगी वो तीन चम्मच सूजी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ऐसे ही डाल दिया है मैंने इसको, ना कोई भूना है। और अब मैं इसमें डाल दी हूँ वन फोर्थ छोटा कप डेसिकेटेड कोकोनट का। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। अगर आप पसंद नहीं करते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और बस अब इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पकाना है। बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगेगा ये, क्योंकि जैसे जैसे सूजी भूलेगी। और अब इसी समय मैं इसमें डाल दूंगी वन थर्ड कप पिसी हुई चीनी। इस चीनी के साथ ही मैंने दो छोटी इलायची को पीस लिया था, जिससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा रहे मिठाई का, अगर आप इलायची का फ्लेवर पसंद करते हैं। देखिए करीब चार पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा ये मिक्स थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होना भी स्टार्ट हो गया है। थोड़ा सा एक दो मिनट और पका लें इसे। यकीन मानिए इतना अच्छा टेस्ट आता है और सूजी का तो बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसमें सूजी ऐड की है। ना उसका कोई कच्चेपन का फ्लेवर आएगा और ना ही कुछ और परेशानी होगी। देखिए हमारा ये मिक्स काफ़ी गाढ़ा हो गया है, पाँच छः मिनट हो गई हैं लगभग इसको पकते हुए। और अब इसी समय आप डाल दें आधा छोटी चम्मच इसमें नींबू का रस। इससे जो kalakand में एक थोड़ा दानेदार टेक्सचर होता है ना, हमारी मिठाई में वही आएगा। और अच्छे से मिक्स करें। बहुत ज़्यादा नींबू का रस नहीं डालना, क्योंकि ज़्यादा नींबू का रस डालने से दूध फट जाएगा। बस हमें इसका एक दानेदार सा टेक्सचर करना है, उतना ही काफ़ी है। देखिए काफ़ी गाढ़ा मिक्स भी हो गया है और आप देख सकते हैं हल्का सा दाना भी इसमें पड़ गया है। बस इस समय आप इसमें डाल दें एक cup milk powder. Milk powder आप कोई भी ब्रांड का ले लें जो भी आपके पास अवेलेबल हो। वैसे तो मिठाइयाँ बनाने के लिए अगर स्किम्ड मिल्क पाउडर लिया जाए तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। डेयरी वाइटनर से उतनी अच्छी मिठाइयाँ नहीं बन पाती हैं। अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करें। कुछ समय के लिए आप चाहें तो गैस का फ्लेम बंद कर दें, क्योंकि बहुत जल्दी थिक होने लगता है तो कई बार लम्स आ जाते हैं। पहले आप इसे अच्छे से घोल लें इसमें और उसके बाद से वापस गैस को चालू कर दें।
देखिए मैंने अच्छे से मिल्क पाउडर को इस तरीके से स्पैचुला से प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे तो बिल्कुल भी लम्स आने वाली परेशानी इसमें नहीं होगी। देखिए सारा मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है। बस अब वापस से आप गैस का फ्लेम चालू कर दें। इस मिक्स को अब हमें तब तक पकाना है कि जब तक कि ये सारा मिक्सचर जो पैन से सेपरेट ना होने लगे। और इस समय अगर आप पसंद करते हैं तो आप इसमें एक छोटा चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं। उससे क्या होगा, थोड़ा स्टिकीपन कम हो जाता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आपकी मिठाई का आ जाता है। देखिए बिल्कुल एक छोटा चम्मच घी मैंने इसमें ऐड किया है और बस अब इसे पकाते जाएं। आप देख सकते हैं गाढ़ा होना भी स्टार्ट हो गया है। हार्डली आपका अगर पूरा समय काउंट करें तो इस मिठाई को बनाने के लिए केवल 10 मिनट आपको लगेंगी। देखिए मिक्स गाढ़ा भी होने लगा है। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम ना करें क्योंकि ये फिर मिक्सर मिक्सचर कई बार हाई फ्लेम करने से जलने लगता है, नीचे चिपक जाता है, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है और कंटिन्यू इसको चलाते जाना है। इस टाइम पे चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अब आप सोच रहे होंगे मैंने इसमें सूजी क्यों ऐड की है कच्ची। कच्ची सूजी ऐड करने से क्या होगा, कई बार मिठाई जो थोड़ी लिक्विडी हो जाती है, सूजी मॉइस्चर को सोखती है, तो उससे जो ये हमारी मिठाई का जो मिक्स है ये बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगा और ना ही इसका कोई सूजी का टेस्ट इसमें आएगा, बिल्कुल भी बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आपने इसमें सूजी मिलाई है, क्योंकि हमने सिर्फ 3 छोटे चम्मच सूजी को इसमें मिक्स किया है। बस उससे आपकी मिठाई का टेक्सचर अच्छा होगा, बाकी और कोई परेशानी नहीं होगी। देखिए मिक्स काफ़ी गाढ़ा होने लगा है और पैन को थोड़ा-थोड़ा छोड़ना भी इसने स्टार्ट कर दिया है। बस 1 से 2 मिनट और पका लें जब तक हल्का सा घी इसमें सेपरेट सा नज़र आने न लगे। देखिए थोड़ा-थोड़ा सा घी भी सेपरेट नज़र आने लगा है, आप इसमें देख सकते हैं, और कितना अच्छा टेक्सचर हमारे जो इस मिक्स का है वो आ गया है। और अब मैं स्पैचुला से जिधर इसे घुमा रही हूँ ये उधर ही एकदम से इकट्ठा हो जा रहा है, यानी कि हमारा जो मिक्स है ये एकदम अब परफेक्ट बनकर लगभग तैयार है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट मिक्स हमारा बन चुका है। बस गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे हल्का सा ठंडा होने दें जब तक ये छूने लायक ना हो जाए। आप देख सकते हैं अब ये थोड़ा सा छूने लायक हो गया है। बस अब आप इसे किसी बटर पेपर पर या किसी फॉयल पर इस तरीके से ट्रांसफ़र कर लें और अब इस सारे मिक्स को आप अच्छे से पहले इकट्ठा कर लें। देखिए बिल्कुल परफेक्ट मिक्स हमारा बनकर तैयार हुआ है। अभी तो ये हल्का गर्म है, जैसे जैसे ये ठंडा होगा तो बिल्कुल परफेक्ट रोल हमारा इसका बनकर तैयार हो जाएगा। और अब इस तरीके से आप थोड़ा सा इकट्ठा करते हुए हाथों से इसको रोल की शेप दे दें एक। देखिए मैंने इस तरीके से इसे रोल की शेप में कर लिया है। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आप रोल नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसको बर्फ़ी की तरह भी प्लेट में जमा सकते हैं।
देखिए मैंने इस रोल को बना लिया है। अब आप इसे करीब आधा घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। करीब आधा घंटे के लिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और बिल्कुल हमारा जो ये रोल है एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ चुका है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ना ये हाथों पे चिपक रहा है और बिल्कुल परफेक्ट जमकर तैयार हो गया है। अब मैंने ले लिए थोड़े से कटे हुए पिस्ते। इसमें मैं इस रोल को ऐसे कोट कर लूँगी जिससे जब हम इन्हें पीसेस को कट करेंगे तो ये बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव नज़र आते हैं। ड्राई फ्रूट आप जो भी पसंद करते हैं वो ले सकते हैं, जो भी आपकी चॉइस हो, चाहे तो सिल्वर वर्क भी लगा सकते हैं। देखिए अच्छे से इस पिस्ता को लगा लें और हाथों से हल्का सा प्रेस कर लें जिससे जब हम इन्हें कट करें तो ये बिल्कुल भी निकले ना। वैसे तो हमारा मिक्स एकदम नॉर्मल है ये, तो बहुत अच्छे से इस पर ये पिस्ता सेट हो जाएंगे। देखिए बिल्कुल अच्छे से पिस्ता सेट हो गए हैं। बस अब आप इसे मनचाहे पीसेस में कट कर लें, जैसे भी पीसेज आप पसंद करते हैं। देख सकते हैं आप कि कितना परफेक्ट हमारा जो ये रोल है वो बनकर तैयार हुआ है। हल्का सा दानेदार टेक्सचर भी है इसका। लीजिए मैंने सारे पीसेस को कट कर लिया है। तो लीजिए दोस्तों हमारे ये टेस्टी से kalakand के रोल सर्व के लिए तैयार हैं। आप जिसे भी खिलाएंगे कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इन्हें घर में बनाया है। तो इस दिवाली पर आप भी बनाइए टेस्टी kalakand रोल। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद एंड हैप्पी दिवाली।